ये लोग देख रहे हैं, ऐसा मुर्गे में ऐसा चोटी बनी रहती थी। ये ये आया ना चड्डा, ये देखिए। नमस्कार दोस्तों, आज हमारे चैनल पर नंबर लगा है मिस्टर GARIB BOI का। अब इनका नाम क्या है मुझको नहीं पता, और मेरे चेहरे पे इतनी मुस्कान की चमकान इसलिए है क्योंकि हंसी आती है यार। ऐसे लोगों को मैं देखता नहीं हूँ, लेकिन हंसी आती है जब इनके बारे में सोचता हूँ। देखिए, जब हम लोग स्कूल में थे ना, तो मैडम लोग बोलती थी, और ये बात तो फैक्ट है, मैडम के बोलने का क्या है, अगर आपको किसी चीज़ के बारे में नॉलेज लेना है तो उसको पढ़ना पड़ेगा। अगर आपको साइंस नहीं आ रही है तो उसको पढ़ना पड़ेगा तो ही आएगी। मैथ्स नहीं आ रहा है तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तो ही आएगा। लेकिन यूट्यूब पे ऐसा नहीं है। यूट्यूब पे आज इतने सारे क्रिएटर्स हैं, जैसे आज की वीडियो में हम मिस्टर GARIB BOI की बात करने वाले हैं। तो ये कैसा कंटेंट बनाते हैं उसके लिए हमको देखना नहीं पड़ेगा यार, क्योंकि देख के ही समझ में आता है। चाहे वो दीपक व्लॉग्स हों, चाहे ये लोग के जितने भी सारे दोस्त हैं, अब जैसे राजा व्लॉग्स है उसके भी कितने सारे दोस्त हैं। तो कई यूट्यूबर्स ऐसे हैं जिनको हमको रीड करने की ज़रूरत नहीं है, वो चीज़ हम पहले से ही देख सकते हैं। तो मिस्टर GARIB BOI को मैं भी नहीं देखता हूँ, ये है उनकी इतनी सारी वीडियोज़। और ये वीडियो बनाने के पहले मैंने उनकी ये वाली वीडियो खोला, हेलो गाइज को कुछ शिकायत है मुझसे। <laughs> मेरे को सबसे ज़्यादा हंसी आती ना कि इसके पापा भी इसके साथ व्लॉगिंग करते हैं यार। मैं तो अपने पापा के साथ कभी व्लॉग ही नहीं करता, मतलब पापा बैठे रहते हैं तो कैमरा पकड़ने में ही मुझको अजीब सा लगता है। तो ये वीडियो खोल के मैंने कल देखा था, देखिए ये वीडियो है, तो इसमें इसके पापा व्लॉग स्टार्ट किए हैं और शुरू से लेके अगर मैं देखूं तो तीन मिनट तक, देखिए ये यहाँ तक तीन मिनट, तीन, ये देखिए तीन मिनट तक ये सिर्फ एक ही एंगल में बात कर रहे हैं। और सबसे मुझको हंसी आई देख के कि फैन भी चल रहा है, मतलब वीडियो शूट हो रही है, फैन भी चल रहा है। व्यूअर का एक्सपीरियंस क्या होगा यार। अभी मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, फैन वैन सब कुछ बंद है ताकि आपको मेरी आवाज़ एकदम क्रिस्टल एकदम क्लियर सुनाई दे, ताकि आवाज़ में बेस आए तो आपको सुनने में भी मजा आए। आ रहा होगा ना मजा। तो वैसे ही ये लोग को इन सब चीज़ से फर्क नहीं पड़ता, कैसी भी आवाज़ आए, कैसा भी चेहरा, कैसा भी चेहरा आए, कुछ फर्क नहीं पड़ता ये लोग को। और बात वीडियो में क्या करते हैं, कुछ भी, कुछ भी जिसका कोई सेंस नहीं है। लेकिन जब इस वीडियो को मैंने आगे बढ़ाया, मैं GARIB BOI को नहीं देखता हूँ। अच्छा, अभी तक ना मैं सच बता रहा हूँ, संतोष रोगडे पे जितनी भी वीडियोस मैंने बनाया हूँ या फिर राजा व्लॉग्स पे भी, मैंने उन लोग की एक भी वीडियो नहीं देखा हूँ। आज इवन ये जो GARIB BOI पे वीडियो बन रही है, इस पे मैंने इसकी एक भी वीडियो कभी देखा नहीं, क्योंकि समझ में आता है, आपको समझ में आता है कि कौन कैसा काम कर रहा है। तो सिर्फ मैंने ये वीडियो बनाने के लिए एक वीडियो खोल के देखा था कि कैसा क्या ये काम करता है। तो इसमें जब मैंने GARIB BOI को देखा ना तो मेरे को हंसी आई यार कि ये कोई लड़का है या फिर ये गुंडागर्दी चल रही है यहाँ पे यूट्यूब पे। आप देखिए इस वीडियो को आगे किया तो आप देखिए इस बंदे को देखिए, ये लोग देख रहे हैं, मतलब एकदम बाबागिरी टाइप का लोग आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि अंडरवर्ल्ड का डॉन हो ये। कान में बाली, चश्मा देखिए, बाल एकदम स्पाइक, वो मुर्गा नहीं होता, मुर्गे के यहाँ पे बाल रहते थे, वो ऐसा मुर्गे में ऐसा चोटी बनी रहती थी, उस टाइप के इसके बाल हैं। गजब है यार। गले में ये चेन लगी हुई है, जैसे वेस्ट इंडीज वाले, अगर आप क्रिकेट मैच देखते होंगे तो वेस्ट इंडीज वाले गले में चेन पहनते थे। वेस्ट इंडीज बोर्ड देता ही है एक चेन, गले में मोटी चेन या फिर हाथ में मोटी चेन, वैसा वो लोग पहनते ही हैं। तो वैसे ही देखिए ये, और ये बनियान में मस्त बाबागिरी टाइप का लुक लिया है। ये देखिए, ये एकदम सीना छत्तीस सीना छत्तीस करके वीडियो बन रही है। रास्ते में चल रहे, देख रहे हैं, बिल्कुल बाबागिरी टाइप का लुक। ओ बड़ू जराम, अरे चचा कहाँ जा रहे हैं? अरे कैसी बात कर रहा है, लुक देख रहा हो, एक नंबर लुक। <laughs> ऐसे अगर कोई रास्ते में देगा तो उसको कोई कुछ बोलेगा भी नहीं। रिक्शे में भी बैठ गया, ये अलग लुक है यार, बिल्कुल मतलब एकदम धांसू लुक है। कोई बोलेगा इसको अगर रास्ते में कोई देगा तो बोले काय बड्डे क्या हाल है। अच्छा मैं जबलपुर से हूँ ना, तो जबलपुर में बड्डे बोलते हैं। ऐसे जबलपुर में कोई अगर इसको देखा रास्ते, काय बड्डे कैसा, ऐसे इसको देख के बात करें, अरे बड़े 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 जय श्री राम जय श्री राम जय, ऐसे इसको <laughs> देख के बात करेंगे सब यार। हद है यार, मजा आता है। ये देखिए पूरी वीडियो में लोग इतना गजब का आया। अच्छा जब मैंने इस वीडियो को आगे किया, मैं देखूं देखूं इस वीडियो मैंने इसकी बात तो सुना नहीं कि क्या बात कर रहा है क्या नहीं, मैं इसका लुक से प्रभावित हूँ भाई। जब मैंने इसकी वीडियो आगे किया तो मैंने देखा बनियान में और हाफ पैंट में वीडियो बना रहा है। मतलब हाफ पैंट तो अभी देखिए जो सच बात है वो बता रहा हूँ, मैंने भी पहना हुआ लेकिन कैमरे में नहीं दिख रहा ना वो चीज़, अभी टेबल के नीचे है, आपको तो टेबल भी नहीं दिख रही है। लेकिन ये बंदा एकदम ऐसा प्लास्ती मार के ऊपर एकदम बैठता है ऐसे करके, और सारी चीज़ कैमरे में दिखती है, तो थोड़ा सा हंसी भी आती है यार। थोड़ा सा बुद्धि लगाया करो दोस्त, थोड़ा सा समझना चाहिए कि आप कैमरे में हैं, आपको बहुत सारे लोग देख रहे हैं और क्या दिखा रहे हो यार, बनियान और चड्डा अच्छा नहीं लगता। वो भी अगर महंगा सा बनियान हो, अब तो कमाने लगे हो भाई, इतना सारा पैसा आ रहा, तो बेहतरीन ऐसा ऐसा चड्डा पहनो जो लगता है कि ऑस्ट्रेलिया से खरीद के आया हो, बरमूडा टाइप का बेहतरीन मस्त उसमें स्टार बने हो और कुछ परियाँ टाइप की बनी हो, तो पहनो। जब उसको वीडियो में कोई देखे तो उसको भी लगे वाह क्या चड्डा है, तो ऐसा पहनना चाहिए। तो इस वीडियो को मैं आगे करता हूँ, आप देखिए। गरीब वो यार, आज गरीब नहीं रहा, जब ये शुरू किया था ना <laughs> तब गरीब था। 578 के सब्सक्राइबर्स हैं, मायने रखता है एक ऐसे बंदे के लिए जो गरीब है। मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ, ऐसे बोल बोल के आज देखिए उतने सब्सक्राइबर्स मेरे भी नहीं है, जबकि ये आप कैमरा मेरा थोड़ा सा जितना मैंने खर्च किया हूँ बाद में बताऊंगा, माइक जितना खर्च किया हूँ बाद में बताऊंगा, ये टेबल जितना <laughs> खर्च किया हूँ बाद में बताऊंगा। तो ये सब के लिए देखिए खर्च करके मेरे पास आज कुछ नहीं बचा, लेकिन ये लोग बंदे बिल्कुल मौज कर रहे हैं। बिल्कुल ये लोग का कुछ ऐसा नियम है कि मौज लेते चलो, ना मिले तो खोजते चलो। <laughs> ये थोड़ा सा मैं गलत बोल रहा हूँ सेंटेंस, मेरे दोस्त बोला करते थे, बाबा मौज लेते चलो, ना मिले तो खोजते चलो, तो कुछ इस टाइप का। तो अब अब देखते हैं, मैं इस वीडियो को आगे करता हूँ और ये आपको मैं दिखाऊंगा। ये देखिए आप इसको, बेहतरीन बनियान में, अभी तो ये महाशय जी बनियान में बैठे हुए हैं, अभी मैं आपको चड्डे वाला लुक भी दिखाता हूँ, बेहतरीन ऐसे ऐसे करके प्लास्ती अभी आएगी, प्लास्ती अभी आने वाली है, मैं दिखाता हूँ आपको। लोग देख ना, ये वेस्ट इंडीज बोर्ड का चेन बहुत चमक रहा है, बनियान होगी लक्स कोजी की। <laughs> ये ये आया ना चड्डा, ये देखिए। <laughs> जो मैं परियों की बात कर रहा था, ये साइड में बनी हुई हैं कुछ परियां, और आप देख रहे हैं ये गजब का लुक है। मतलब थोड़ा सा सोचना समझना तो चाहिए ना यार दोस्त यार, क्या यार कुछ भी वीडियो बना देते हो यार। थोड़ा टी शर्ट पहन लेते, इतनी भी क्या गर्मी थी यार। <laughs> ज़बरदस्त लुक है। लेकिन ये पानी भी गिरा हुआ है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे पानी गिरा हुआ है, ये साइड में लुक आ गया, बढ़िया। गोप्रो 9 का ये बंदा अनबॉक्सिंग कर रहा है। तो इस GARIB BOI के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानता हूँ और मैं देखता ही नहीं हूँ तो क्या जानूंगा यार, इन लोग की वीडियोस देखने का वैसे ही मन नहीं करता। तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा एक मजाक करते हैं। ये भी बंदा लेकिन एक कंटेंट बना रहा है, ठीक है यार, अब जो आप लोग इसको देखते हैं मज़ा आता है आप लोग को इसलिए देखते हैं। ये वीडियो कोई हेट वीडियो नहीं थी, ऐसे ही मैंने सोचा कि चलिए थोड़ा सा मज़ा करते हैं। ये वीडियो अगर आपने एंड तक देखा तो प्लीज़ मुझे नीचे <laughs> कमेंट करके बताइएगा, बहुत हंसी आ रही है यार। मिलता हूँ अगली वीडियो में। सीताराम।